वीडियो को शुरू करने से पहले एक बात कहने थी हमने इस वीडियो में पिछले पार्ट को भी एड़ कर दिया है इस वज़ा से अगर अपने पिछले पार्ट नहीं देखा वरना आप कमेंट सेक्शन में दी गई टाइम लैप पर देख करके डारेक्ट न्यू पार्ट पर पहुंच जाओगे इस वीडियो को एंड तक देखना यह कहानी बहुत ही ज्यादा मस्त है यह कहानी असल में उसातो नाम के एक ऐसे लड़के की है जो कि हाई स्कूल स्टेंडर में है मगर उसका कोई दोस्त नहीं है वैसे तो बहुत अच्छा है और सबकी मदद भी करता है पर फिर भी कोई उससे बात तक नहीं करता साथ ही वो एक अनलकी भी है आज उसका एक और अनलकी डे था क्योंकि जब वो स्कूल से वापस घर के लिए लौट रहा था तब वो नीचे आकर देखता है कि उसका अंब्रेला चोरी हो चुका है उसे नहीं पता कि यह किस ने पर कुछ और घंटे बारिश नहीं रुकती पर तभी वहाँ पर स्कूल कांसिलिंग प्रेजिडेंट इनुकामी आ जाती है असल में वो स्कूल की कुछ जरूरी काम के लिए अभी तक रुकी हुई है वरना बाकि स्टूजन तो कपके घर जा चुके हैं यहां पर इनुकामी उसातो को देखती है तो पूसती है कि कि वो यहां पर क्या कर रहा है अब उसातो यह तो नहीं कह सकता था कि उसका अम्रेला छोरी हो गया इस वज़ा से वो बहाने बनाने लगता है पर इनुकामी समझ गई थी वो कहती है कि तुम्हें जल से जल घर जाना चाहिए क्योंकि अब वो स्कूल के किट लगने वाले हैं ये सुनते ही उसातो तुरंती वहां से जाने लगा था और उसे अब गीले होने की चिंता नहीं थी पर तब इनुकामी उसे रोकती है वो कहती है कि वो स्कूल काउंसलिंग प्रेसिडेंट है और ऐसे में अगर मैं तुम्हें इस तरह स उसे पूरे स्कूल की सबसे सुन्दर लड़की है उसातो उसके लिए तैयार था पर तब ही वहां पर स्कूल काउंसलिंग का वाइस प्रेसिडेंट काजू की आ जाता है वो यहां पर आकर बताता है कि वो हमेशा अपने साथ दो अमरेला लेकर चलता है जो कि उसके बैग मे रहते हैं, इस वज़ा से चोरी होने का डर ही नहीं बनता, वो तुरंती अम्रेला निकालते होए उस आतों को दे देता है, वैसे तो उसातों को बहुत ही गुष्सा आना चाहिए, पर पहली बार उसकी किसी ने मदद की थी, इस वज़ा से वो इस बारे में नहीं सोचता, अब वो दोनों ही यहाँ, उसातों से कहते हैं कि वो उनके साथ घर चल सकता है, क्योंकि अब वो घर ही जा रहे हैं, ये बात उसातों के लिए बहुत बड़ी थी, क्योंकि अभी तक उसका कोई दोस्त नहीं बना, वो चुरूर से लेकर हाई स्कूल तक पहुँच गया, पर फिर भ कमारा दोस्त लगता है, पर काजू की कहता है कि नहीं, उसने आज तक उसातों से कभी बात नहीं की, उसातों कहता है कि हाँ, तुम क्लास में गल्स में बहुत ही फेमस हो, तुमें मेरे साथ बात करने का टाइम ही नहीं मिला होगा, पर काजू की कहता है, ऐसा बिलकुल नही मगर वो इंप्रेस थे कि उसातों ने उन से ये चीज़ पूछने की हिम्मत की अब वो जब आगे जा रहे थे तब ये अचानक से उनके रास्ते में एक बहुत तेज बैल की आवाज सुनाई देती है यहां पर ये बैल की आवाज सिर्फ काजु की और इनुकामी को सुनाई द थी अब अचानक से दूसरी बैल की रिंग होती है उनके पास में एक मैजिक सरकल क्रियेट होता है जो कि उन्हें वहां से टेलप्रोट कर रहा था उसातों को वैसे तो वो बैल की आवाज सुनाई नहीं दी थी पर इन दोनों के बीच में वो फस जाता है कुछ दिर बाद उ तो शौक हो जाता है क्योंकि इनुकामी बहुत ही जादा एकसाइटीड फिल कर रही थी उसे तो मज़ा आ रहा था जबकि उसे भी नहीं पता कि वो अभी कहां पर हैं अब वो सामने किंग को बैटा हुआ देखते हैं कि उन्हें बताने लगता है कि आखिर वो है कॉन पर इ इस बार जो हमला हुआ था उस हमले को तो हमने किसी तरह से थोड़े बहुत नुकसान के साथ रोक लिया पर हमें एक खबर मिली है कि डीमर लॉड अपनी आर्मी को और जादा स्ट्रॉंग बना रहा है और हमें नहीं लगता कि अगली बार हम उसे रोक पाएंगे इसलिए हम इसका मतलब वो उन सूपर वोयर्स को यहां पर समन किया जिनके पास उस डीमर लॉड को लड़ने की शक्ती है यह सुनकर यहां पर सभी शौक थे पर काजु की कहता है कि मुझे इन सब में कोई फरक नहीं पड़ता मैं अपनी दुनिया में अपनी लाइफ नॉमली गुजा पर रहा था मुझे वहां पर वापस भी दिये जाए यह सुनने के बाद किंग तुरंती कहते हैं कि ऐसा नहीं हो सकता वो बताते हैं कि जो फॉर्बिडन स्पेल था इसे सिर्फ एक की डिरेक्शन में यूज किया जा सकता है इसका मतलब वो उन सूपर वोयर्स को यहां पर पर यहां से वापस नहीं बेच सकते हैं यह सुनकर काजुकी को गुस्सा आ जाता है और वो खड़ा ओकर किंग के तरफ बढ़ने वाला था पर किंग के सोल जस तभी उसे रोक लेते हैं लेकिन यह देखते हुए किंग वहां से नीचे आते हैं और इन लोगों के पास अपन हमारी मदद करेंगे अब इनके पास कोई चारा नहीं था इस वजह से इन लोगों को बात माननी पड़ती है अगले सीन में हम देखते हैं कि वो वहीं पर खड़ी हुई एक लेडी जो कि असल मैजिक डिपार्टमेंट को संभालती है वो इन तिनों को ही वहां से अपनी मैज सातों कहता है कि हाँ तुमने सही का पर मैंने किंग को इस बारे में बताया उन्होंने का कि वो मेरा भी खयाल रखेंगे यह सुनकर काजु की खुश होता है तब भी वहां पर लेडी कहने लगते है कि चिता मत करो तुमें भी मैजिक मिलने के 90% चांस है यह सुनकर उस आतों इसका मतलब यह है कि उसके पास बहुत ज़्यादा मात्रा में माना है माना का मतलब यहाँ एनरजी से है इसके बाद अब काजु की आगे आता है जब वो इस बाल को टच करता है तो उस में से तो उस टाइम पर यह बाल वाइट कलर की हो जाती है वाइट कलर का मतलब है कलर की ग्लू करने लगती है ये देखती हुए वो लेड़ी शौक हो गई थी वो तुरंती उसातों को वहां से किंग के पास लेकर आती है किंग उसे इस तरह से हड़ बढ़ाए हुए देखकर पूस्ताए कि क्या हुआ तो इस पर वो लेड़ी बताती है कि इनुकामी और कि मैजिक के साथ कोई प्रॉब्लम नहीं है उन्हें बहुत ही अच्छे अलिमेंट मिले हैं ये सुनकर किंग शौक थे वो कहते हैं कि कहीं उसातों को ब्लैक कलर तो नहीं मिला ब्लैक कलर से यहां पर उनका मतलब डाकनेस की पावर से है पर अब वो लेड़ी बताती है कि न पर यही प्रॉब्लम है कि यह उसके पास नहीं होना चाहिए था यह सुनकर उसातों को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था पर किंग जिसकी बात कर रहे थे तब ही वो लेड़ी वहां पर आती है इसका नाम रोज है यह यहां पर आकर जैसे ही आगे बढ़ रही थी तो वहां प किंग्लम की मदद करने के लिए पर उसे इस सब की में कोई इंटरेस्ट नहीं था अब वो जब आ रही थी तब ही यहां पर उसातों से रहा नहीं जाता और उसातों किंग से पूछने लगता है कि आपने बताया नहीं इस ग्रीन लाइट का मतलब क्या है यह सुनकर रोस का द्यान तुरंती उसातों की तरफ जाता है वो समझ गई थी किंग उसातों को उससे दूर करना चाहते हैं यानि बचाना चाहते हैं वो उसातों को पकड़ने के लिए आगे बढ़ती है पर तभी मैजिक डिपार्टमेंट की वो लेड़ी उसातों को वहां से उड़ाते और इनुका में से बात कर रही थी तो वो दोनों बहुत ही चिंता में लग रहे थे पर मैजिक लेड़ी बताती है कि चिंता करने के कोई बात नहीं है जो लड़की उसातों को उठाकर लेकी गई है वो असल में रेक्सियू सौर्ट की कैप्टन है पर चिंता करने का कारण य एक healer है और वो जिस rescue squad में है उसके अंदर दो और healer है मगर अभी वो कहीं दूसरे mission पर गए हैं यहाँ पर वो बताती है कि उनके squad में और भी कई सारे members है पर वो healer नहीं है वो members यहाँ पर आकर उसातों को अपना introduction देते हैं वो बिल्कुल किसी gangster या फिर गुंडी की तरह लग रहे थे इस वोजह से उसातों थोड़ा डर गया था पर रोज उनको वहाँ से भगाते हुए कहती है कि तुम्हें अपने नए team member को डराने की ज़रूरत नहीं है अब रोज कह रही थी कि तुम्हारी training शुरू करनी है उसातों कहता है कि आज तो मैं बहुत ही ज़र ठक चुका हूँ हम कल training शुरू करेंगे इसके बाद अब उसातों सोने चला जाता है अगले दिन जब उसकी नीद कुलती है तब भी वो इसी world में था इस वोजह से बहुत ही ज़र शौक था क्योंकि उससे पहला लग रहा था कि ये शाहिद कोई बुरा सपना है जो कि अब खतम हो जाएगा पर अब जब वो उठता है तो तब ही हम देखते हैं उसकी टीम का वे गैंस्टर मेंबर खाना बना रहा था वो कहता है कि तुमसे कोई मिलने आया है उसातो जब बहर आता है तो यहाँ पर काजुकी और इनुकामी थे वो दोनों उसातो की चिंता कर रहे थे इस वो जैसे वो उसातो से मिलने के लिए आये हैं उसातो कहता है कि चंता करने के कोई जरुवत नहीं है उसातों अभी बहुत ही मोटिवेट था ये देखका इनुकामी कहती है कि हम भी बहुत मैनत करेंगे और अब उन्हें वहाँ से जाना था क्योंकि आज से उनकी भी ट्रेनिंग स्टार्ट हो रही थी वो दोनों ही वहाँ से निकल जाते हैं उसातों उन्हें जाते हुए देख रहा था और सोच रहा था कि ये दोनों इतनी जल्दे इस फर्ल्ड में घुल मिल गए वैसे ही दोनों इस वर्ल्ड के लिए बने गए हैं तब ही उन्हें उस बैल की आवाज सुनाई देती है उसातों सोचने लगता है कि भले ही मुझे यहां के लिए नहीं चुना गया है पर फिरी भी मैं हार्ड वर्क करकर इनकी मदद करूँगा मतलब मैं इतना स्टॉंग बनूँगा कि इनके किसी काम आ सकूँ पर अब तभी वहां पर रोज आ गई थी उसातों से देखकर डर जाता है और तोलंती अपना सर जुका लेता है रोज कहती है कि तुम यहां पर कोई कैदी नहीं हो तुम जब चाहो अपने दोस्त से मिल सकते हो बस ध्यान रखना कि जब तुम ट्रेनिंग ना कर रहे हो तब ही उनसे बातचीत करो इसके बाद अब वह उसातों को एक डायरी देती है और कहती है कि उसातों इसमें अपनी एक्सपीरियंस के बारे में और डेली लाइफ के बारे में लिख सकता है अपना मन हलका करने के लिए उसातों से रख लेता है रोज कहती है कि हम ब्रेकफास्ट के बाद से ट्रेनिंग स्टार्ट करेंगे अगले सीन में उन्होंने ब्रेकफास्ट कर लिया था और अब वो ट्रेनिंग के लिए तैयार थे यहाँ पर आकर रोज कहती है कि आज हम ट्रेनिंग थोड़ी हलकी फुलकी करेंगे वो उसातों को मैजिक के बारे में थोड़ा समझाती है और उसके बाद उसातों को एक किताब देती है जो कि तब एक्टिवेट होता है जब कोई दूसरा वर्ल्ड से इस वर्ल्ड में टेलपोट हो उसातों सब कुछ पढ़ पा रहा था रोज उसे डीटेल में समझाना स्टार्ट कर दिया था उनका जो किंडम है उससे कुछ ही दूर डीमन किंडम है याने कि उनके बीच में ज़्यादा दूरी नहीं है और अगर डीमन किंडम उनके उपर हमला करेंगे तो रोज पहले उन पर जाकर हमला करेगी वो उसातों को पहले ही वोन करती है कि उसे जल सजल स्ट्रॉंग बनना होगा उसातों इसके लिए तयार था अब पहले दिन तो बहुत ही असान था लेकिन अब अगला दिन चालू होता है आज रोज ने उसे कहा था कि उसे दोड़ना है उसातों दोड़ना स्टार्ट करता है उसे नहीं पता था कि ये उसके मैजिक में क्या काम आएगा या फिर उसके magic इससे किस तरह से strong बन सकता है पर फिर भी वो बिना कोई बहाना बनाए दोड़ना चालू करता है अब वो बहुत देर तक दोड़ रहा था इस वज़ा से वो ठक जाता है और गिर जाता है उसके पैरों ने काम करना बंद कर दिया था पर थभी रोज वहां पर कर उसके पैरों पर जोर से लाथ मार देती है यहां पर उसने अपनी healing power का इस्तमाल किया था इस वज़ा से उसातों को भी पता नहीं चलता और उसके पैर ठीक हो जाते हैं रोज फिर से उसे दोड़ाने को कहती है जब तक शाम ना हो जाए उसातों इस तरह से दोड़ता रह नहीं कर सकता ऐसा इसलिए क्योंकि वो टीम मेंबर्स बहुत ही टाइम से इस तरह के ट्रेनिंग कर रहे हैं अब कुछ दिर भागने के बाद उसातों गलती से गर जाता है गरने के बाद उससे ज्यादा चोट नहीं लगी थी पर थबी वो अपने हाथ पर नोटिस करता है कि ग्रीन लाइट निकल रही है इसका साफ मतलब यही था कि यह उसकी मैजिक पावर है वो शौक था यह देखकर कि उसने दोड़ने की वज़ा से उसकी हीलिंग एक्टिविटी दीरे एक्टिव हो रही है अब वो खुश था और उसे कारण मिल गया था वैसे अब इसी तरह से इस ट्रेंडिंग से पक चुका था वैसे अब वो उस ट्रेंडिंग को अपने दोस्तों की मदद करने के लिए नहीं बलकि रोज की साबित करने के लिए कर रहा था कि वो हार नहीं मानेगा वैसे अब 11 डे वार वो खुट को पारने से भूप करणा रहा snippetoy को और आदसे पर रोज उसे बताती है कि मैं तुम्हें इतना हार्फ ट्रेनिंग इसलिए करा रही हूँ क्योंकि हीलर को सबसे ज़्यादा स्ट्रॉंग होना चाहिए ऐसा उसका मानना है वो कहती है कि हीलर कर स्ट्रॉंग होगा तो वो कैसे भी कंडीशन में सर्वाइव कर सकता है और अपने टीम मेंबर्स की जान बचा सकता है अब इसी तरह से वो दिन भर पुश अप्स करता है अब उसने भी हार मानना बंद कर दिया था अब उसे रोज कहे या ना कहे वो श्याम को भी अपने आप खुद से ट्रेनिंग के लिए चला जाता था वैसे अगले ही दिन रोज ने उसके उपर एक वेस्ट पहना दिया था जिसका वज़न बहुत ही ज़दा था अब उसातों को उसे पहन कर भी दोड़ना था और पुशप्स करने थे अब उसके लिए सब बहुत ही ज़दा डिफिकल्ट होता जा रहा था वैसे आज वो जैसे ट्रेनिंग पर वापस लोटता है तो वो देखता है कि उसका जो टिफन था वो उसके ही साथी यानिकी टीम मेंबर्स ने खा लिया है ये देखकर उसे बहुत ज़दा गुस्सा आता है और तुरंती उससे साथी के पीछे भागने लगता है ये देखकर दूर से रोज हस रही थी वैसे वो शौक भी थी क्योंकि अभी उसाथों में वो वेस्ट नहीं उता रहा था लेकिन फिर भी वो इतनी तेज भाग रहा था जबकि अभी अभी वो इतना हार ट्रेनिंग करके आया है अभी इस तरह से उनकी ट्रेनिंग चलती रहती है हम देखती हैं कि एक दिन अब इनू कामी और काजू की उससे मिलने के लिए आते हैं मगर वो देखकर शौक थे कि उसाथों इस वक्त पुशप्स कर रहा था और उसके पीट की उपर 10 टन का एक बड़ा सा पत्थर रखा हुआ था और यहां तक कि उस बड़े से पत्थर के उपर रोज बैठी हुई थी लेकिन उसाथों फिर भी हार नहीं मान रहा था वो पुशप्स करते जा रहा था और हर एक पुशप्स के बाद वो कहता है कि तुम्हें वेट बड़ा देना चाहिए तुम बहुत ही हलकी हो इसके बाद रोज को गुस्सा आता है और वो एक और दस टन का पत्थर उस बड़े के पत्थर के उपर रख देती है उसाथों पहले तो नीचे गिर गया था पर फिर वो खुद को संभालता है वो यहाँ पर अपनी हीलिंग पावर का इस्तमाल कर रहा था और पुश अप्स कर रहा था यह देखकर रोज इंप्रस थी वो कहती है कि तुम सच में बहुत ही ज़्यादा साही डिरेक्शन में जा रहे हो रोज का मानना है कि अगली फाइटिंग सिचूशन कभी भी आ सकती है इस वज़े से उसाथों को जल से जल उसके लिए तयार होना चाहिए यहाँ पर यह सब देखने के बाद काजुकी और इनुकामी दोन ही बहुत ज़दा शौक थे काजुकी का मानना था कि इतनी ज़दा खतरनाक ट्रेनिंग नहीं करनी चाहिए दूसी तरफ इनुकामी तो इंप्रेस हो रही थी क्योंकि उसाथों के इतनी हार्ट ट्रेनिंग को देखने के बाद बहुत ही ज़दा मसल गेन हो चुके है यहां पर उनका जो नाइट है मतलब कि उन्हें जो ट्रेन करता है वो बंदा यहां आगे जाकर रोज पर गुस्ता करने लगता है वो कहता है कि उसे ऐसे नॉमल यूमन के लिए इतनी हार्ट ट्रेनिंग का यूज नहीं करना चाहिए जबकि उसातो तो यहां पर आने के लिए चुना भी नहीं गया था पर रोज कहने लगती है कि उस सबसे मुझे कुछ लेना देना नहीं है मुझे उसातो को हार्ट ट्रेनिंग करानी होगी आगे चलकर उसातो मेरा राइट हैंड बनने वाला है इस बारे में उसातो को भी नहीं पता था इस वज़ा से वो बहुती ज़दा शोग होता है तब ही रोज कहती है कि उसे अभी सीजल्स के साथ कुछ बात करनी है इस वज़ा से उसातो ब्रेक ले सकता है और अपने दोस्तों से मिल सकता है अब उसातो अपने दोस्त के साथ चला जाता है यहाँ पर अभी उसातो इनुकामी काजुकी के साथ एक और लड़की थी यह असल में इस किंग्डम की प्रिसिंस है यहाँ पर हमें जानने को मिलता है कि वो जो नाइट इनुकामी और काजुकी के साथ आया था उसका नाम सीजलस है और वो इस पूरी किंडम के सबसे स्टॉंग नाइट में से एक है यहाँ पर इनु कामी और काजियों की बताते हैं कि असल में सीजलस उन्हें तलवार चलाना सिखाता है अब उसा तो पूसता है कि आकरी लड़की कौन है जिस पर वो लड़की खुदी बताती है इसको नाम सीलिया है और वो असल में इस किंडम की प्रिंसेस है यह सुनकर उसा तो शौक हो गया था और तुरंती घुटने टेक कर उसके सामने माफ भी मांगने लगता है और कह रहा था कि माफ करना मुझे पता नहीं था कि आप प्रिंसेस है पर इस पर सीलिया कहती है कि उसे इस तरह से बात करने के जरूत नहीं है सीलिया से जब लोग नॉर्मली बिएव करते हैं तो वही ज़्यादा अच्छा लगता है इसके बाद अब यहाँ पर काजो की उसातों से पूछता है कि वह बहुती ज़दा हाड ट्रेनिंग कर रहा है पर इस पर उसातों कहता है कि नहीं मैं आज थोड़ी नॉर्मल ट्रेनिंग कर रहा था रोस के ट्रेनिंग से जदादा डिफिकल्ट होती है यह सुनकर काजो की शौक हो जाता है अब उसातो काजो की और इनुकामी को ट्रेनिंग के बारे में पूशता है जिस पर काजो की बताता है कि सीजलस उन्हें तरवार चलाना सिकाता है और वो लेड़ी जिसने इन्हें इनके मैजिक पावस बताई थी उसका नम वाल्चे है वो कि तुम्हारा यहां पर भौत ही मुश्कल समय कटता होगा पर उसा तो कहता है कि हाँ शुरुआत में तो ऐसा था लेकिन अब तो उसे मज़़ा आने लगा है वो कहता है कि जब मैं यहां पर नया नया आया था तो मैंने सोचा क्यों ना मैं यहां से भाग जाऊं पर तभी वहाँ पर वही टीम मेंबर्स आ गया था जिसने उस दिन उसातो का वो लेंच खाया था उसातो अभी उस बात से गुसा था इस वज़े से वो बहुते ज़दा गैंक्स्टर वाले लुक से उसे देखता है और इसके बाद उन दोनों में लड़ाई शुरू हो जाती है अब वो दोनों यहाँ पर लड़ रहे थे काजुकी और इनुकामी उन्हें परेशान नहीं करना चाहते थे इसलिए काजुकी कहता है कि हमें चलना चाहिए वैसे वो अभी जाने लगे थे मगर इनुकामी अभी रुक कर सोच रही थी कि उसका शुरू से ये मानना था कि उसातो इस वर्ल्ड में किसी ना किसी कारण की वज़े से आया है तो अब उसने भी फैसला कर लिया था कि वो भी उसातो की तरह बहुत ज़दा कड़ी मेहनत करेगी और खुद को स्ट्रॉंग बनाएगी यहाँ पर उसातो और उस आदमी की फाइट इसी तरह से चलती रहती है रात के टाइम हम देखते हैं कि उसातो अभी नहा रहा था और वो अभी अपनी जर्नी के बारे में सोच रहा था कि उसने अभी तक कितनी मेहनत की है और किस तरह से खुद को स्ट्रॉंग बनाया है साथ ही वो सोच रहा था कि आज इनुकामी उसके मसल्स देखकर बहुती ज़्यदा इंप्रेस दी पर वो सोचता है कि उसने इतनी मैनत की जिसकी वज़ए से यह सच में लग रहा था कि यह बहुती कूल है मगर अभी भी उसके मन में यह डाउट था कि अगर ऐसे स्टूशन बने की उसे किस की मदद करनी हो तो क्या अभी वो इतना पारवल है कि वो इस डीमन से लड़ सके क्योंकि अभी तक उसने किसी डीमन को देखा नहीं है अगले दिन में हम देखती है कि जब वो लंच कर रहा था तब ही वहाँ पर रोज आती है वो कहती है कि हमें जंगल की तरफ निकलना है अब उसातों को इसके बारे में पता नहीं था वो तरंती तयार हो जाता है पर बाकि सभी समझ गए थे कि सिर्फ रोज का क्या कहना चाती है इस वज़े से वो सभी बहुती ज़दा हैरान लग रहे थे अब वहाँ जंगल के पास आने के बाद रोज उसातों से कहती है कि तुम्हें इस जंगल में एक ग्रीजली बीर को ढूंड कर उसे खतम करना है ये सुनकर उसातों शौक हो जाता है और वो कहता है कि मैंने कभी इसके बारे में सोचा तक नहीं है कि मैं ग्रीजली बीर से लड़ सकता हूं पर रोज कहती है कि मैं तुमसे रिक्वेस्ट नहीं कर रही मैं तुम्हें ओर्डर दे रही हूं और इतना कहते हुए वो लात मार कर उसाथों को वहाँ उपर से पहाड़ी से उस जंगल की तरफ ढखेल दीती है और वो इतनी उपर से गिर रहा था और कमाल की बात है उसे उड़ना नहीं आता था इस वज़े से उसे बहुत ही ज़दा चोट लगने वाली थी पर वो अपने हाथ आगे करकर किसी तरह से नीचे लैंड करता है इससे उसके हाथ पूरी तरह से डैमेज हो चुके थे पर हीलिंग पावर के वज़े से उसने खुद को हील कर लिया था वो इस वक्त वैसे तो थोड़ा सा डरा हुआ था पर वहती मोटिवेट फील कर रहा था वो सोच रहा था कि वो इस जंगल में तक आ चुका है जब तक कि वो एक ग्रीजली बेर को मार ना देश अभी सबसे पहले उसे ग्रीजली बेर को ढूणना है वो कहता है कि आखिर एक ग्रीजली बेर जादा से जादा कितना खतरनाक हो सकता है पर इतना कहने की देरी थी कि अचाने से पीचे से एक जाइंट ग्रीजली बेर उसके सामने आ जाता है वो grizzly bear इतना ज़्यादा खतरनाक लग रहा था कि उसे देखते ही उसातों तुरांती वहाँ दोडने शुरू कर देता है अब दोडते ही मैं सोच रहा था कि इस तरह से भागने का कोई फाइदा नहीं है तब ही उसे अभी तक की सारी ट्रेनिंग याद आती है वो सोचता है कि मैंने बहुत ही इंप्रूब्मेंट कर लिया लेकिन फिर भी मैं अगर मैं इस तरह से डरते हुए रहा तो इसका कोई फाइदा नहीं होगा इस वज़े से अब वो रुकता है और उस grizzly bear से लड़ने के तयार हो जाता है पर यह फाइट नहीं थी क्योंकि अब अचानक से उस grizzly bear की family वहाँ पर आ चुकी थी उसातों situation देखते हुए भागना फिर से समझता है और तुरंती वहाँ से भागने लगता है पर अब वो तीनों bear उसके पीछे पड़े हुए थे कुछ देर आने के बाद उसातों को एक waterfall की आवाज आती है उसातों उधर ही तरफ जा रहा था और सीधा जाकर उस waterfall में जम कर देता है वो तीनों bear ऐसा नहीं कर सकते थे इसलिए वो कुछ देर इंतिजार करते हैं पर जब उसातों वहाँ दिख नहीं रहा था तो उन्हें वहाँ से जाना ही सई समझा अब दूसरी तरफ हम देखते हैं कि उसातों जो की दीरे दीरे उस river में भायता जा रहा था वो कुछ दूर आकर रुखता है और एक पीड के उपर चड़कर अपने कपड़े को सुखाने लगता है यहाँ पर वो सोच रहा था कि अब शाम होने वाली है तीरे दीरे रात हो जाएगी ऐसे मैं जिंगल के अंदर गूमना एक गलती हो सकती है इस वज़ा से वो अपने साथ जो ब्रेड लेकर आया था वो उन्हें खाने लगता है और फैसला करता है कि वो अगले दिन उस ग्रिजली बेर को ढून कर उसे खतम करेगा अब वो वहाँ सो गया था अकली दिन हम देखते हैं कि वो निकल पड़ा था उस ग्रिजली बेर को ढूनने के लिए क्योंकि अभी उसका गर सबसे जरूरी था उसातों आके बढ़ रहा था तो वो हर पेड के उपर निशान लगा रहा था जिससे कि वो फिर से गुमना हो जाए उस दिर ऐसे निशान लगाते लगाते उसे एक पीड ऐसा मिलता है जिस पर उस बेर के पंचे के निशान थे उसातों देखकर समझ गया था कि जरूर उस बेर की गुफा यही आसपास होगी पर तभी उसे जाडियों में कुछ आवाज आती है पहले उसे लगा कि शायद यही बेर है क्योंकि पिछली भार भी उस बेर ने उसे ही उसातों के उपर हमला किया था पर हम देखते हैं कि यह कोई बेर नहीं बलकि एक क्यूट सा रैबिट था इस रैबिट को चोट लगी हुई थी उसातों से यह देखा नहीं जाता और तुरंती अपनी हीलिंग पावर से उसे ठील कर देता है अब उस रैबिट को ठीक करने के बाद उसातों महां आगे बढ़ रहा था वो सोच रहता कि उसे बेर को जल्द से जल्द पकड़ना होगा वरना फिर से रात हो जाएगी पर तब ही वो देखता है कि जिस रैबिट ने उसकी मदद किया वो रैबिट उसका पीछा नहीं चोड़ रहा उसातों से वापस जाने को कहता है पर वो रैबिट बात नहीं मानता अब वो उसातों के साथ चली रहा था इसलिए उसातों बहागने की कोशिश करता है पर रैबिट उससे जाता तेजब भाग रहा था उसातों रुक कर उससे कहता है कि देखो मैं ग्रीजली बेर को ढून रहाऊ इसलिए तुम्हें मेरा पीचा करना नहीं चाहिए पर यहां पर शौक होने वाली बात यह थी कि उस रैबिट को ग्रिजली बेर की गुपा को पता था वो तुरंती उसाथों को वहां पर लेकर जाता है वहां पर आने के बाद उसाथों देखता है कि उस बिहर की पूरी फैमिली वहां पर सोई हुई है उसा तो जानता था कि वो सिधा जाकर हमला नहीं कर सकता इसलिए वो बस उन्हें देखता रहता है बस इस तरह से डे टू भी बीच जाता अब तीसरे दिन आता है अब उसातों के पास पानी की कमी होने लगी थी वो सबसे पहले जंगल में किसी रिवर को ढूंडना चालू कर देता है वो जिस रिवर में यहां पर आया था वो रिवर कहीं खो चुकी थी पर किसमत से उसे एक तलाब मिल जाता है पर उस तलाब का पानी इतना जदा अच्छा नहीं था लेकिन फिर वो सवाता प्यासा नहीं रह सकत इस वज़े से वो उसे पीना ही सही समस्ता है साते उसने एक बोतल के अंदर उस पाने को स्टोर भी कर लिया था अब वो आज भी उस ग्रिसल बियर की फैमली को इसी तरह से देख रहा था वो बस साता है कि उसे उनका डेली रूटीन पता चल सके जैसे यह कभ शीकार के लगने लगी थी अब इस तरह से तीसरा दिन भी बीच जाता है और वो चोता दिन आता है चोता दिन आने के बाद उसातों के पेट में बहुत ज़ादा दर्द होने लगा था क्योंकि उसने जिस जगा पॉँआ वो पानी पिया था व थोड़ा खराब था अब उसातों कह रहा था पर तब ही वो बनी उसातों को वहां से एक जगा लेकर आता है जहां पर बिल्कुल किलियर वाटर था वैसे वाटर असली साफ फानी जैसा तो नहीं है पर फिर भी उस पॉइसनेस वाटर से तो लाग गुना अच्छा है उसातों से पीकर सोचता है कि चलो उसकी जा तो बच गई तब ही लेकिन वो बनी अजीब सा बिहेव करने लगता है और तुरंती जाकर सामने के पेड़ के उपर चड़ जाता है उसातों को लगता है कि शायद उसे कुछ खत्रा महसूस हो रहा है इसलिए उसातों भी इस पेड़ की उपर आ गया था उसातों सोच रहा कि इस रैबिट ने उसकी मदद की वहां ग्रिसली बेर तक पहुंचने के लिए मतलब इसे ग्रिसली बेर से इतना डर नहीं लगता कि आखिर ये कौन सी चीज होगी जिससे ये रैबिट डर रहा है तब ही अचानक से उसातों को सामने एक वाइट सनेक दिखाई देता है वो सनेक इतना जाधा बड़ा था कि वो उसातों को डिरेक्ट निगल सकता है उसातों ये देखकर डर जाता है और बिल्कुल साउंड नहीं करता कुछ देर रुकने के बाद वो सनेक वहां से जा चुका था उसातों चैन की सांस लेता है वो सोच रहा था कि उसने सनेक के बारे म बुक में तो नहीं पड़ा था, असल में उस बुक के अंदर लिखा हुआ था कि इस जिंगल में किस तरह के जानवर रहते हैं, पर इस तरह के स्नेक के बारे में उसमें कुछ भी नहीं लिखा था, अब उसा तो जादा नहीं सोचता और तुरंती वापस से उस गुफा की ने देगी, इस वज़ा से अब सोच रहा था कि वो क्या करें, वो फैसला करता है कि कल कुछ भी हो जाए, पर वो फाइट करने के लिए आएगा, अब अगले सीन में हम देखते हैं कि बारिश हो रही थी, उसा तो वहां के लिए निकलने वाला था, पर वो रैबिट से रोक कि वो आज ऐसा ना करें, पर उसा तो बात नहीं मानता, वो कहता है कि ठीक है, मैं बारिश रुकने के बात जाऊंगा, बारिश रुकती है, उसा तो निकल पड़ता है रैबिट के साथ, वही उस गुफा की तरफ, लेकिन जब वो वहां पहुंसता है, तो वो बड़े से वा मैं वो समझ गया था, कि एक काम उस जाइंट वाइट सनेक का है, उसा तो गुफा आरा था, क्यूंकि वो वाइट सनेक इन्हे खा कर नहीं गया, इसका मतलब वो इनहें खाने के लिए नहीं मार रहा था, वो वस अपनी ताकत दिखा रहा था, उसा तो वैसे तो यहां पर ग याने की काजुकी और इनुकामी दोनों ही उसातों के घर पर आये थे वहां वो उसातों के साथे उसे पूछते हैं कि आखिर उसातों कहा हैं जिस पर वो बताते हैं कि उसातों ट्रेनिंग के लिए जंगल गया है वैसे अभी बहुत दिन हो गए थे वो काजुकी और इनुकाम में हो क्या रहा है क्योंकि रोस की पर्मीशन के बेना बताना गल्थ होगा और फिर रोस उन्हें छोड़ेगी नहीं अब वो वैसे काजुकी और उसातों की बहुत ही चिंता हो रही थी परीनुकामी कहती है कि चंता करने की जरूरत नहीं है वो ठीक होगा अब वापस से हम यह जाइंट सनेक को खतम करना होगा वो रैविट से ही उस जिगा के जाने को कहता है जहां पर वो वाइट सनेक मिल सकता है रैविट वैसे डर के मारे वहां जाना नहीं चाहता था पर उसातों के कहने पर वो मान जाता है वहां से आगे बढ़ते हैं कुछ देर में वो उस वाइ जैंट स्नेक ने उस बेबी बिये को खतम नहीं किया था उसाथों को गस्सा और जादा बढ़ जाता है वह तुरंथी उस जाइंट स्नेक से लड़ने के लिए तैयार हो जाता है वैसे उसे दीखकर उसाथों को डर लग रहा था पर वो जानता था कि रोज से जादा ड्रामना और कुछ नहीं हो सकता, अब वो White Snake उसाथो की तरफ हमला करने के लिए आगे बढ़ रहा था, उसाथो भी इसके लिए तयार था, पर जब उसाथो आगे बढ़ता है तो हम देखते है कि अब वो White Snake उसाथो को बस खाने ही वाला था, पर उसातो इस स्पीड की मदद से थोड़ा पीछे होता है और अपना वो लकडी का बनाए हुआ वैपन उस जाइंट स्नेक के आँख के अंदर मार देता है इसके बाद अब उस स्नेक के पास बस एक आँख बची थी इसका मतलब वो बहुती गुसे में आ चुका था वो तुरंती फिर से उसातो की तरह बढ़ता है उसातो इस बार भी अपनी स्पीड की मदद से भाग रहा था और उसने अपना चाकू निकाल लिया था पर इतने में ही वो वाइट स्नेक के हाथ को बाइट कर लेता है ये चोट इतनी जादा गहरी थी कि इसे जल्दी हील कर पाना थोड़ा मुश्किल था साथी साथ यहाँ पर बाड़ी में दीरी दीरे पॉईजन भी फैल रहा था जो की सबसे बड़ा खत्रा था पर किसमत से उसाथों ने वो लेक का पानी पिया था जो की पहले से पॉईजनस था इस वज़े से उसे थोड़ा सा अनुबव हो गया था कि पॉईजन के साथ उसे हीलिंग मैजिक से कैसे डील करना है उसाथों किसी तरह से खुद को हील कर लेता है और अब वो फिर से तयार था उस जाइंट स्नेक से लड़ने के लिए हम देखते हैं कि वाइट स्नेक फिर से उसातों की तरफ बढ़ने वाला था यहाँ पर वो बेबी बियर भी उसातों की मदद कर रहा था उसमें इतनी तागत तो थी कि वो इसने की पूच पकड़ कर उसे कुछ देर रोक सके पर अच्छा था कि इसने का ध्यान इस चीज से भटक जाता है इस वज़ा से उसातों तुरंती दोड़ते हुए उसने के सर पर आ गया था यहाँ पर वो अपनी पूरी पावर लगा कर उसके सर पर मारता है जिस वज़ा से उसने कसकल डैमेज हो जाता है साती उसातों ने अपनी वो लकड़ी की स्पेर निकाल कर उसके सर में मार दी थी जिस वज़ा से उस वाइट स्नेक के सर में खून निकल रहा था और लग रहा था कि वो मारा गया क्योंकि वो नीचे गिर चुका था और बिल्कुल भी हिल नहीं रहा था साथ ही यहाँ पर उसातो भी नीचे गिर जाता है वो खुश था कि उसने वाइट स्नेक को खतम कर दिया पर अब उसे इतना ज़्यादा चोट लगी थी कि वो वापस चलकर इस जिंगल को पार नहीं कर सकता अब तब ही वहाँ पर वो बेबी बियर आ जाता है वो बहुत ही ज़्यादा खुश था क्योंकि उसातो ने उसकी मदद की उससे पेरेंस का बदला लेने के लिए इसलिए अब वो उसातों से दोस्ती भी कर रहा था उसातों भी देखकर खुश था लेकिन तब ही हम देखते हैं कि वाइट सनेक अभी तक मरा नहीं है वो फिर से खड़ा हो गया था और अब वो उसातों की उपर हमला करने वाला था उसातो ही देखकर समझ गया था कि अब वो नहीं बच सकता वो तुरंती रोस का नाम चिलाता है और कहता है कि यह तुमने मुझे किस तरह की प्रॉबलम में फसा दिया लेकिन जैसी वो इतना कह रहा था कि इतने में ही रोस वहाँ से उड़ते हुए आती है और तुरंती उस व से एक्सपीरियंस गलाने के लिए यह सब कर रही थी यहां पर हमें जानने को मिलता है कि उसातों ने जिस रैबिट की मदद की थी और जो रैबिट उसके साथ घूंग रहा था वो असलमें रोस काही पैट है और रोस नहीं उसे ऐसा करने को कहा था रोस बताती है कि एक ग्र इसले बेर को मार पाना अभी नमुम्किन है वैसे वो इस चीज से भी इंप्रेस थी कि उसातों ने एक वाइट सने जैसे डीमन पैट से लड़ने की हिम्मत की डीमन पैट से उसका मतलब था कि असलमें जो वाइट सने के यह नैच्रल क्रियेचर रही है बलकि इन्हें डीमन हार गए थे इस वजह से अभी उन्हें गुसा भी आ रहा था और वो अपनी आर्मी को और भी स्ट्रॉंग बना रहे हैं जिस वजह से उसने उसातों को वहां भेजा और अभी वो उसातों की तरह भी कर रही थी और कह रही थी कि मैं तुमसे बहुत ही ज़दा इंप्रेस हू फिर भी मैं इस वार में पार्टिस्पेट कैसे कर सकता हूं और वैसे भी अभी तुमने बताया कि हमारे रेक्सिल स्कॉर्ट में दो और हीलर हैं तो वो एक्स्पिरियंस होंगे तो फिर उन्हें लीड कराने को क्यों नहीं का जा रहा तो इस पर रोज बताती है कि वो जिस देमन का और हैं यहाँ पर हमें सबसे पहले देमन किंग को दिखाते हैं कि अपने जर्मन हमीला से बात कर रहा था है वह अपने प्लांस के बारे में मैं पूंछ रहा था जहों कि उन्होंहrich लिए कर्कम से बाता है officine vanna कर दें लोगोव उन्हें किस और इस rebellious ऐख रहा है आ जासे कि अगर 10 डीमन आ जाते हैं तो वो सामने 10 से जादा लोगों को मार कर आएं या फिर अगर डीमन भी मारे जाते हैं तो फिर 10 डीमन से कम से कम 20 इंसानों को कतम करें वैसे वो ये भी कह रहा था कि जादा से जादा डीमन बचकर वापस आने चाहिए बहले ही तुम लोग उस वार में जीत पाओ या ना पाओ पर हमें रैशियो बराबर रखते हुए डीमस को बचा कर रखना है जिससे कि हमारी आर्मी कम ना पड़े अब जब अमीला वहां से बहार आती है तो उसकी मुलाकात होती है डीमन डॉक्टर से जिसे साइंटिस्ट भी कहा जा सकता है क्यों होगा वहां पजाकर हमें जानने को मिलता है कि उसने एक जाइंट वैनम स्नेक क्रियेट किया था जो कि पहले भी वो कर चुका है अमीला कहती है तो पहले वाला है इसे तो पहले ही एक यूमन सोल्जर्स ने मार दिया था पर वो डॉक्टर बताते है कि नहीं कि जादा खतरन है वैसे हमें यहां जानने को मिलता है कि अमीला की रोस के साथ कोई दुश्मन ही है अमीला कह रहे थी कि हमारी फ्रंट लाइन में हीलर्स की कमी है सामने यूमन्स के पास एक ऐसा हीलर है जो कि दूसरे को हील करने के अलावा हम पर हमला करती यह गल्त है और वैसे ना जाने उसकी किस कारण से दुश्मनी है पर वो इतने गुस्से में थी वो कह रही थी कि अगर रोज उसे इस वार के दोरान मिलती है तो वो उसे खतम कर देगी तब ही हमें ये बताया जाता है कि ये जो वार होने वाली है इसकी फ्रंट लाइन में डीमस की तरह से इस इमोटल डार्क मैजिक यूजर लीड करेगा अब सीन चेंज होता है और हम आ जाते हैं उसातों के पास वो घर पर वापस लोटाया था और वो बहुती ज़दा खुश था क्योंकि फाइनल अब उसे पेड़ की उपर नहीं सोना पड़ रहा था वो अच्छे मस्त बैड पर सो रहा था अब उठता है और जाकर अपनी दोस्त से मिलता है उसका दोस्त याने कि वो बियर उसातों से उसके लिए कुछ फूरूट लेकर आया था जो कि उसातों को बहुती ज़दा टेस्टी लग रहे थे तबी वो देखता है कि वहाँ पर बनी भी है यानि कि वो रैबिट भी है उसातो उन्हें उसे और फूरूट दे कर मना लिया था तबी वहाँ पर रोज आ जाती है वो यहाँ पर उस बियर को ब्लोरंस नाम से बुला रही थी वो कहती है कि उसने के बारे में उसे बताया लेकिन उनका बजट तो सेम ही है वो रैक्स की स्कॉर्ट से सेम बजट देंगे उसी तुरंती ब्लोरंस को अपने कंदे पर उठा लेता है वैसे रोज का कहने का मतलब यह नहीं था कि रोज यहां पर कहती है कि अच्छा है इस बियर में हमें एक फाइदा है वो बताती है कि अगर उसातो ब्लोरंस को इस तरह से अपने कंदे पर उठाकर भागता रहेगा तो इससे उसके एक खास ट्रेइनिंग हो जाएगी क्योंकि वहाँ बॉर के टाइम पर कई लोग चोट खाकर गिर पड़े होंगे जिस वजह से वो हील नहीं कर सकते और उसातों वहाँ उन्हें हील नहीं कर पाएगा क्योंकि वहाँ बॉर चल रही होगी इसलिए उसातों को वहां से उन्होंने उठा कर दूर ले जाना होगा और अभी वियर को उठा कर ले जाना सेम उसी की तरह है जैसे कि वो किसी परसन को उठा कर ले के जा रहा हूँ अब उसातों किसी तरह से दोड़ना शुरू करता है कुछ दूर आने के बाद उसे जो टीम मेंबर थे वो उस पर हमला करने के लिए आ गए थे जिससे कि वो एक वार जैसी सिचुएशन क्रेट कर सकें पर उसातो उनसे बसता है पर अभी उन दोनों ने उसातो का पीछा नहीं छोड़ा था उसातो इसी तरह से और दूर आगे भा तकता जा रहा था अभी इस तरह से दोड़ते वे उसातो को करीबन 6 गंटे हो चुके थे वो बहुत ज़्यादा थक चुका था लेकिन वो थोड़ा हैरान था क्योंकि अभी तो 8-10 गंटे अराम से दोड़ लेता था लेकिन उसे अब 6 गंटे में भी थकान होने लगी और ही फ्रेंट लाइन में रहना होगा तबी से उसातो बहुत टेंशन में है इसे वज़ा से इससे मेंटल हैथ पर असल पड़ रहा है और मेंटल हैल्थ को इस हीलिंग पावर से ठीक नहीं किया जा सकता रोज कहती है कि तुम्हें अभी टाउन की तरफ ही दोड़ कर जाना चाहि लेकिन उसे अपने कंदे पर हमेशा ब्लोरेंस को उठा कर रखना होगा उसातो इसके लिए तयार था वो तरंती अपना वेट बढ़ाने वाला वेस्ट पहन कर उधर किंडम की तरफ चला जाता है अब वहां जाते वक्त लोग उसे देखकर हैरान थे क्योंकि उन्होंने पह को किसी चीज की स्मेल आती है वो उसातों से वहां जाने के लिए कहता है उसातों बात मानकर उसके साथ वहां चला जाता है वहां जाने के बाद हमें पता चलता है कि एक लेडी फ्रूट सेल कर रही थी और ये खुछबू उसी फ्रूट की थी उसातों वहां पर आकर आकर द वहाँ पर बहुत ज़्यादा फेमस हैं और इनका नाम वो नहीं बताती वो बस कह देती है कि उसे हर दुकान पर मिल जाएंगे अब उसातो ये भी पूचता है कि वो क्या एक बड़े से भालू को लेकर दोड़ रहा है फिर भी उसे उसे डरनी ही लग रहा इसका क्या कारण है तो लेडी बताती है कि ऐसा इसलिए है क्योंकि उसातो ने रहसी स्कॉट के कबड़े पहन रखे हैं वो जानते हैं कि उसातो रहसी स्कॉट से है और पहले भी कैस सरे लोग यहाँ पर रहसी स्कॉट से ही इसी तरह की ट्रेनिंग करते हुए मिले हैं और वैसे भी वो इतने खतरनाक दिखते हैं कि उसातो उन से उनसे ज्टादा खतरनाक नहीं धिखता इस यसवज़ जाए से कोई उससे डर नहीं रहा है अब उसातो वहां से जाने लगा था लेगन तबी वो लेडी उसातो को एक फूर्ट आफर करती है वो उसातो को फूर्ट फ्री में दी रही थी उसातो उसे ले लेता है लेगन उसातो उसे टेस्ट नहीं कर पाता क्योंकि बलोरंस ने उतना ही उसके हाथ को बाइट कर लिया था यहाँ पर वो फ्रूट के साथ उसातो का थोड़ा सा हाथ भी बाइट कर लेता है पर इसके बाद उसातो ने उसे हील कर लिया था और इसके बाद उसातों फिर से ब्लोरांस को लेकर वहाँ से आगे बढ़ गया था यहाँ पर हम देखते हैं कि अभी उस लेड़ी के पास एक गर्ल आती है जो कि असल में उनकी असिस्टेंट है वो यहाँ पर उसातों के बारे में पूसती है कि आखरी यह लड़का कौन था तो वो ओल्ड लेड़ी बताती है कि यह रेक्सी स्कॉल्ड का मेंबर है यहाँ पर वो गल उसातों में थोड़ी इंटरस्टेड लग रही थी वैसे इस तरफ उसातों भागते हुए सोच रहा था कि क्यों ना वो अपने दोस्त इनुकामी और कासुकी से मिलने के लिए जाए क्योंकि वैसे भी वो किंग्डम के अंदर घूम रहा है अब इस पर ब्लो रॉन्स भी हाँ करता है जिसके बाद उसातों तुरंती किंग्डम के पैलिस में की तरफ भागने लगा था तब ही हम देखते हैं कि लड़का जो कि उसातों को देखकर शॉक था और समझ गया था कि असल में ये रेक्स स्कॉर्ड का मेंबर है वो तुरंती उसातों के पीछे भागने लगता है पर वो उसातों को कैश नहीं कर पा रहा था लेकिन उसातों उसी नोटिस कर लेता है वो पीछे मुड़कर देखता है तो वो लड़का थक चुका था इस वज़ह से उसातों उसके पास जाता है और उसे हील करता है वो लड़का बताता है कि उसातो के कपड़े देखकर वो समझ गया था कि उसातो रेस्क्यू स्वाट का मेंबर है इस वज़ा से वो उसका पीछा कर रहा था हमें जानने को मिलता है इस लड़के का नाम औरगा है और असल में ये भी एक हिलर है जिसकी बात रोस कर रही थी कि वो ट्रीनिंग पूरी करना impossible है असल में इसकी बेहन भी एक हीलिंग मैजिशिन है और इसके पास भी हीलिंग पावर है और इसके पास भी उसकी बेहन यहां किंग्डम के अंदर एक क्लीनिक चलाती है और सब इससातों ये देकर शौक था आखिर औरह एक हीलिंग मैजीश फिर वो खुद को हील क्यों नहीं कर सकता तो यहां पर और बताता है कि वो खुद को हील नहीं कर पाता लेकिन वो किसी और को हील कर सकता है यह सुनकर उसातो थोड़ा सा शौक था वैसे यहां पर उसातो बताता है कि रोज ने उसे वार के दोरान फ्रंट लाइन में रहने को क एक तो वो जो की नाइट्स और एक वो जो की मैजिशन है अगर उनके उपर हमला हो जाए उन्हें चोट लग जाए तो उनके बचाने का तरीका नहीं बसता वो बस वहां पर मरने का इंतजार करते रहते हैं और गा उसातों से कहता है कि यह बहुत बड़ी जिम्मेदारी है और सोसता है कि शायद उन दोनों को भी वहां फ्रेंट लाइन में रहने को कहा होगा वैसे अब और गा कहता है कि मुझे चलना चाहिए वरना मेरी बेहन मुझे पर गुस्सा करेगी असल में अभी उसे क्लीनिक जाना था उसातों भी वापस से ब्लोरांस को लेकर वहां से ट्रे गया था तब ही हम देखते हैं कि औरगा की सिस्टर वहां पर आती है वो औरगा पर गुस्सा हो रही थी कि आखिर वो क्या कर रहा है जिस पर औरगा बताता है कि आज वो एक बंदे से मिला है और अगर शायद वो से मिलती तो वो बहुत ही सदा खुश होती अब हम देखते ह कि उसातों वहाँ पैलेस के अंदर पहुँच चुका था यहाँ पर आने के बाद उसातों अभी सोच रहा था कि शायद वो लोग ब्लोरोंस को उनके साथ नहीं जाने देंगे क्योंकि वो एक मॉंस्टर एनीमल है पर तबी वहाँ पर जो गार्ट ता वो कहता है कि किंग उल्डेडी उन्हें परमिशन दे चुके हैं कि उसातों उस बियर को भी वहाँ अंदर ले जा सकता है अब उसातों वहाँ अंदर आने के बाद वो देखता है कि इनुकामी इस वक्त ट्रेनिंग कर रही है वैसे वहाँ पर काजू की भी नहीं दिख रहा था अब इनुकामी उसातों को देखती है तो वो ट्रेनिंग रोक कर उसातों के पास आ जाती है यहाँ पर उसातों उससे पूचता है कि कहीं मैंने तुम्हें डिस्टप तो नहीं कर दिया लेकिन इनुकामी का दियान इस वक्त ब्लोरंस के उपर था उसे वो एनिमल याने की बियर खतरनाक नहीं बलकि बहुत ही जदा क्यूट लग रहा था वो कहती है कि क्या वो इसे टच कर सकती है जिस पर उसातों कहता है कि हाँ तुम इसे टच कर सकती हो और अगर ये तुम्हें बाइट कर भी लेगा तो मैं तुम्हें हील कर दूँगा अब ऐसा ही होता है क्योंकि ब्लोरंस ने यहाँ पर इनुकामी को बाइट कर लिया था पर उसातों से हील कर देता है इनुकामी तो यह चीज़ देकर बहुत ही सिदा खुश थी वैसे उसातों यहाँ पर काजो के बारे में भी पूशता है जिस पर इनुकामी बताते है कि वो इस वक्त चंगल की तरफ गया है एक्सपिरियंस जीन करने के लिए और वो सीजलेस के साथ वहाँ पर गया हुआ है उसातों समझ गयाता है कि यह सभी लोग अपनी ट्रेनिंग में लगे हुए है इस वज़ासे उसातों को फिर से लग जाना चाहिए ट्रेनिंग पर तो वो तुरंती बलर्न्स को उठा कर और वहां से भागना शुरू कर देता है अब यहां से वो वापस अपने घर पहुँच चुका था रात भी हो चुकी थी वो जाकर रोज से मिलता है वो रोज से कहता है कि जब तुमने मुझसे पहली बार कहा था कि मैं वहाँ फ्रेंट लाइन में खड़ा रहूंगा तो मुझे बहुती डर लग रहा था मेंबर बनने के लिए इस तरह का मोटिवेशन होना जरूरी है अब वो वापस से चला गया था और सो गया था अगले दिन जब उसकी नीन खुलती है तो वहाँ पर उसके उपर रोज एक बैग पटक देती है और कहती है कि तुम्हें जल से जल मिशन के लिए निकलना चाहिए उसातो को कुछ समझ तो नहीं आया था पर वो बताती है कि असल में किंग ने उसे एक मिशन के लिए चुना है जो कि इनुकामी का मिशन है और उसातो उसकी मदद करने के लिए वहाँ पर जाएगा अब यहां से सीन चेंज होता है और हम अगले दिन का सीन देखते हैं जहां रोज और उसा तो निकल चुके थे इनुकामे के पास वैसे इस वक्त अभी उसा तो बलोरंस को अपने सर की उपर बिठा कर ले जा रहा था रास्ते में उसा तो रोज से कहता है कि आखिर मुझे इनुकामे की मदद करने के लिए क्यों नहीं चुना गया जबकि वो काजो की को भी तो चुन सकते थे वो तो मुझसे ज़्यादा तागतवर है इस पर रोज कहती है कि हाँ पहले उसे ही चुना गया था लेकिन इनुकामे ने मना कर दिया क्योंकि काजो की अभी अभी जंगल से आया है अपने ट्रेनिंग खतम करके ऐसे में फिर से जंगल की तरव जाना उसके लिए सही नहीं होगा उसातो को ये भी जानने को मिलता है कि उससे इस्पेचली यहाँ पर बुलाया नहीं गया था बलकि किंग ने कहा कि अब तुम जब अकेले जा रही हो तो वहाँ पर बहुत सादा खत्रा हो सकता है ऐसे में तुमें एक हीलर की जरूरत होगी इस वजह से वहाँ उसातो का नाम बीच में आ गया और अब इनुकामे एक बार किंग को मना कर चुकी थी कि वो काजो की कौई नहीं ले जा सकती इसलिए दूसरी बार किंग को मना करना सही नहीं होगा इस वजह से वो हां कर देती है अब कुछ दिर बाद हम देखते हैं कि रोज और उसातो वहाँ इनुकामी के पास पहुँच चुके थे इनुकामी उसातो को देखकर थोड़ी सी सौक थी क्योंकि उसे नहीं पता था कि जो हीलर उसके साथ जाने वाला है वो उसातो है वैसे यहाँ पर वो इस वक्त इस बात से खुश दे कि अब वो ब्लोरेंस के साथ और जादा खेल पाएगी वैसे ब्लोरेंस को यहाँ पर लेकर आने का करण सिर्फ यही है कि वो घर पर सबके हाथ बाइट करता रहता था इस व Pasakya से उसातों को ना चाहते हुए उसे उठा कर ले कर आना पड़ा वैसे अब इनुकामी उसातों को अपणी टीम से मिलाती है जहांपर एक नाइट है जिसका नाम औरिकू है जिसका नाम ओरिन है उसातों को याद आता है कि वो औरेको से पहले भी मिल चुका है क्योंकि वो जब सुबा सुबा मौर्निंग रनिंग के लिए आता है तब औरेको कासल के गेट पर गार्ड करता है वैसे यहाँ पर रोज भी हीनुकामी से कह रही थी क्योंकि अभी अभी उसातों नहीं यहाँ पर रोज से ट्रीनिंग लेना शुरू किया है इनुकामी कहती है कि हाँ मैं इस बात का ध्यान रखूंगी इसके बाद रोज वहाँ से चली जाती है अभी इनुकामी कह रही थी कि यह सच में थोड़ी स्ट्रिक्ट है लेकिन मैं जानती हूँ कि यह बहुत ही पावरफुल है वैसे इसके बाद अब उन्हें वहाँ से आगे बढ़ना था तब ही सीन्चेंज होता है और हम काजुकी को देखते हैं वो जंगल से ट्रेनिंग के बाद वापस किंग्डम में लौट चुका है और अभी वो ट्रेनिंग कर रहा है यह देखते हुए प्रिंसेस सीलिया उसके पास आती है और उससे कहने लगती है कि उसे इतना ज़्यादा हार्ट ट्रेनिंग करनी नहीं चाहिए इससे उसकी बादी पर भी असर पड़ेगा वैसे प्रिंसेस सीलिया असल में काजो को पसंद करने लगी है लेकिन काजो की कहता है कि नहीं अगर वो सच में डीमन से लड़ने चाते हैं तो उन्हें और ताकत और बनने की जरूरत है और वैसे भी सिर्फ तीन ही वारियर यहां इस वर्ल्ड में आये हैं इसका मतलब उन तीनों को ही पूरी जान लगानी होगी खुद को स्टॉंग बनाने में तब ही इस तरह से वो डीमन आर्मी को रोक पाएंगे अब यहां से वापस से सीन चेंज होता है और हम उसातों के पास आ जाते हैं अब यहां रास्ते में जाते वक्त इनों कामी उसातों को बता रही थी कि काजुकी जब जंगल में गया था तो वहां से बहुत ही ठक कर लोटके आया था वो बता रहा था कि उसके वहां पर कई सारे अलगलग तरीकी के मौस्र से मुलाकात हुई वो मौस्र अच्छे खासे लेवल के थे लेकिन काजुकी के साथ और भी कई सारे सोल्जस थे इस वज़ा से उन्हें जान की तो हानी नहीं हुई पर उन्हें कई सारे इंजरी आयी थी वैसे वो अब पेन काजुकी के लिए एक अच्छा सोच साबित हुआ अपनी पावर को बढ़ाने के लिए काजुकी अभी बहुत ही जादा खुश था उसकी पावर पहले से दुगने लेवल पर पहुँच चुकी है वैसे अभी उसाथो इनुकामी की बात सुन तो रहा था पर वो कुछ और ही सोच रहा था वो अभी सोच रहा था कि जब वो जंगल में गया तब उसे ब्लॉरेंस मिला लेकिन उस वक्त ब्लॉरेंस ने अपने पेरिन्स को खो दिया था वो मन में कहता है कि क्या ब्लॉरेंस को अभी भी अपने घर की याद आती होगी मगर इस तरफ हम देखते हैं कि ब्लोरिंस तो अभी मस्चिन से सो रहा था वैसे अभी इनुकामी से रहा नहीं जाता वो उसातों से पूशें लगती है कि यह कब से सो रहा है और यह कब उठेगा इनुकामी को उसके साथ खेलना था वैसे उसातों कहता है कि नहीं तुम इसे नहीं उठा सकती ये बहुत ही टाइम्स होता है और मैं नहीं चाहता है ये उठके हमें परिशान करें मगर इनुकामी से रहा नहीं चाता उसके हाथ अपने आप ही आगे बढ़ रहे थे और वो ब्लोरंस को उठाने वाली थी लेकिन इतने में ही पर उसातों ने बार बार उसका हाथ रोक दिया था तुम वहाथी बुरे हो लेकिन उसातों कहता है कि मैं बुरा नहीं हूँ तुम एक क्रीपी बिएव कर रही हो वैसे हम देखते हैं कि अभी उनकी बात से यहां ब्लोरंस सच में जाक चुका था इनुकामी तो बहुत ही खुश होती है और इसके बाद उसा तो उसे नीचे उतार देता है और कहता है कि तुम अकेले खुद से चले जाओ अब ब्लोरंस तो चल तो रहा था पर वो बिल्कुल नीद में था यह देखकर इनुकामी कहती है कि वो उसके उपर आ सकता है वो उसे लेके चलेगी लेकिन ब्लोरंस जैसे उसकी पीट पर चड़ने को कहता है इनुकामी नीचे से नीचे गरा देती है साथ ही उसे चोट भी लग गई थी वो बलूरेंस के नीचे दब चुके थे अब इसके बाद उसाथो उसे हील करता है और वो लोग फिर से आगे बढ़ना स्टार्ट कर देते हैं वैसे चलते हुए वो सोच रहे थे कि अब उन्हें कोई मॉस्टर मिलेगा और उन्हें थोड़ा मज़ा आना स्टार्ट होगा इतने में ही वहाँ सामने कोरिन और उरेकू को कुछ हल चल होती दिखती है अब इनुका में और उसाथो आगे बढ़कर पूछते हैं कि ये क्या है क्या कोई मॉस्टर है तो इस चीज़ पर वो दोनों बताते हैं कि ये कोई मॉस्टर नहीं है बलकि उनसे भी जादा बेकार चीज़ है असल में वहाँ पर कुछ लुटे रहे थे ये गिंती में बहुत सारे थे ये इनका रास्ता रोग लेते हैं और कहते हैं कि हम तुमें ड बता रहे हैं कि तुम्हें सारा समान हमें देना होगा तभी तुम यहां से आगे बढ़ पाओगे लेकिन हम तुम्हें लूटने भी नहीं देने वाले यहां पर उनके लुक्स तो बहुत वैसे पॉफेक्ट लुटेरे वाले थे पर उसातों को उनसे बिल्कुल डर नहीं ल देखते हैं जो कि इनके सामने आता है तो यहां इस लुटेरे के गैंग की कुछ गुंडे डर जाते हैं और कहने लगते हैं कि हमें यहां से भाग जाना चाहिए इनके पास तो एक ग्रिजली बियर भी है मगर इतने में ही उनका लीडर उन्हें रोक देता है और कहने लगता हूं हमें इसे जिन्दा पकड़ना चाहिए अब जैसे ही वो लोग ब्लॉरेंस के बारे में इतना कहते हैं तो इतने मेही इनुकामी को गुस्सा आ ही चाहिए अब इसके बाद इनुकामी भी उन पर हमला करना शुरू करती है तब ही हम देखते हैं कि अचानक से और इनको कुछ महसूस होता है असल में यह कुछ बीस्ट थे अब यहां पर उरी को जितनी देर में समझ पाता उन्हें उतने में ही वो सारे बीस्ट जो की असल मे जंगली सूर हैं वो हाँ पहुँच जाते हैं और उन पर हमला करना श्रू कर देते हैं यहां अभी किसी तरह से यह लोग उनकी जादा तीजी से दूर्फिक जाते हैं अभी वो जब नीचे गिर रहे थे तो उसा तो यहाँ पर अपनी हीलिंग पावर का इस्तमाल कर रहा था जिससे पहले वो उस जंगली सुर के अटेक से वे डैमेज को हील कर सके और साथ जब वो नीचे गिर रहे थे तो उन्हें जादा चोट भी ना लगे अभी वो एक पेड के उपर गिरते हैं जिस जाड़े उसे उन्हे को चोट लगती है और वहाँ नीचे एक नदी भे रही थी और वो सीधा जाकर उसी में गिरते हैं और उसकी धारा के चलते वहाँ से बहने लगते हैं अब उसातो उस नदी को देखते ही समझ गयाता कि ये वही नदी है जिसमें वो पहले भी कूच चुका है और ये नदी जाकर सीधा एक जरने से जुड़ती है इसका मतलब वो नीचे के तरफ गरने वाले हैं उसातो इनु कामी को वार्निंग देता है और तब ही वो जरना आ जाता है और वो सीधा जरने से नीचे गर जाते हैं अभी नीचे भी वो बहते हुए जा रहे थे हम कुस देर में देखते हैं कि इनु कामी उसातो को पकड़कर वहां उस नदी से बाहर निकलाती है और उसे लग रहा था कि उसातो अब चलने की हालत में नहीं है इसलिए वो उसातो को सहरा देते हुए वहां से आगे ले जाने वाली थी पर उसातो कहता है कि इसकी कोई जरूरत नहीं है क्योंकि उसने नदी के अंदर ही खुद को हील कर लिया था उसातो कहता है कि माफ़े माँटने की जरूरत नहीं है वो पहले भी इस जंगल में आ चुका है और ये जंगल बहुत ही अच्छा लगता है यहां पर उसके नई दोस्त भी बने थे यहां वो ये भी बता रहा था कि उसे उमीद नहीं थी कि वो इस जंगल में इतनी जल्दी फिर से आ जाएगा वैसे इनुकामी को अभी इस बारे में नहीं पता था कि उसातो इस जंगल में आया था इसलिए वो उसातो से पूचती है तो उसातो बताता है कि हाँ वो इस जंगल के अंदर आया था और जिन जंगली सुवर से अभी उनकी लड़ाई हुई वो बिलकुल भी तागतवर नहीं थे उन्हें वो लोग अराम से हरा सकते थे वो बस सिचुशन भी गड़ गई इस वज़ा से उन्हें वो अटैक जेलना पड़ा और वो वहाँ आ गए वरना उसातो उनसे भी जादा खतरनाक बीश से लड़ चुका है हिनुकामी तो सुनकर शोख हो जाती है वैसे उसातो अभी यह भी कहा रहा था कि हम थोड़ी गलत सिचुशन में फस चुके हैं क्योंकि हमारे पास यहां पर खाना नहीं है या फिर पानी भी नहीं है इस रीवर के पानी हम नहीं पी सकते कि हमें इस तरह से रुक नहोगा पर अगर जंगल की पीच में भी नहीं रुका जा सकता और उसातों पिछली बार के ऊपर चड़ गया था जब वे बात इनुकामी को बदाता है तो इनुकामी कहती है कि उसे पीड़ पर चड़ना नहीं आता क्योंकि उसकी फैमली ने अभी उ इनुकामी इसमें उसके कुछ गलत इरादे लगते हैं और वह थोड़ी शर्मा जाती है वैसे उसा तो ऐसा कुछ नहीं सोच रहा था वैसे अब उन्हें तो इस चीज़ से बहुत ही जड़ाने के लिया। पिछली बार भी तुम मेरे साथ आती तुम सच में बहुत ही ज़दा इंजॉइफल हो इसके बाद उसातों ने अपने कपड़े वहाँ पर सुखाने के लिए डाल दिये थे और आग के पास बैट कर खुद को सुखाने लगा था यहाँ पर इनुकामी अभी उस गुफा के बिलकुल एक कोने में जाकर दिवार के तरफ मू करकर बैठी हुई थी क्योंकि उसे थोड़ा अनकमफिटिवल फील हो रहा था वो सोच रही थी कि शायद उसातों उससे माफी मांगेगा लेकिन जब वो पीछे देखती है तो उसातों के मसद देखते हुए वो शौक हो जाती है और फिर से आगे देखने लगती है वैसे तब ही उसे सामने गुफा के एक कोने के कुछ चमकता हुआ दिखता है असल में ये वहाँ पर रहने वाले जानवरों की आखे थी वसातों तो पहले उने देखकर तोड़ा सतर्क हो जाता है क्योंकि उसे लगता है कि शायद ये कोई खतरनाक जानवर होगा लेकिन जब वो जानवर वहाँ सामने आते हैं तो हमें जानने को मिलता है वो बस वेनम मंकी से हैं उसातों उने देखकर कहता है कि ये तो नॉर्मल चीज़ है तुम इनके साथ खेल सकती हो वैसे ही यहाँ उनके नाम में वेनम है इससे उसातों समझ जाता है कि ये जहरीले हैं वो तो तुरंती ईनुकामी से गहते हैं यहां काजुकी को बता दिया था कि उसातो और इनुका में जिंगल में खो चुके हैं और अभी तक किसी को उनका कोई पता नहीं है कि सुनकर काजुकी शौक होता है और वो तुरंती किंग के पास जाकर कहने लगता है कि आपको जल से जल एक रिसर्च टीम उन्हें ढूनने के बेजने चाहिए कि कि कहते हैं कि हमें आलरेडी टीम तयार कर लिया लेकिन वो अभी नहीं जा सकती उसे हम सुबह बेजेंगे यह सुनकर काजुकी गुस्सा होता है और कहता है कि आप ऐसा कैसे कर सकते हैं उस जंगल में खितने खतरनाक जानवर रहते हैं यह मैं देखकर आ नहीं हैं और तुम्हें उनकी चिंता भी नहीं करनी चाहिए उसातो इनुकामी के साथ है और उसके होते हुए को कुछ नहीं हो सकता इसके बाद अब सीन चेंज होता है हम यहां उसातो और इनुकामी को हीव्ल कर दिया था यहां भी वो दोनों बैटे वे थे लेकिन दीरी रात होने लगती है, उसातों कहता है कि हमें सोचना चाहिए, वैसे यहाँ पर अभी किसी एक को नजर रखने चाहिए, बाहर जिसे कि कोई मॉंस्टर या फिर कोई बीस्ट उन पर हमला ना कर दे, उसातों कहता है कि मैं रात बर नजर रखोंगा, तुम सो सकती हो, पर इस पर इनुकामी कहती है कि नहीं, तुम मुझे हील करने में और रेड़ी अपनी बहुत सारी मैजिक पावर यूस कर चुके हो, तो मैं पहले सो जाना चाहिए, जिससे तुम रीकवर हो सको, उसातों बात मान जाता है, अब उसातों लिटता है, तभी इनुकामी उससे कहने लगता उसातों कहता है कि एसा क्यों, तो इनुकामी बताती है कि रियल वर्ल्ड में उसके लिए कुछ भी हासल करने को नहीं बचा है, उसने जो भी सब सोचा है, उसे वो मिल गया, मगर उसे फिर भी कोई मज़ा नहीं आ रहा है, उसातों कहता है कि सेम, मैं भी यहां से नहीं जान इनुकामी भी बिल्कुल ऐसा ही मानती है वो कहती है कि अब हमें बहर दूसरी दुनिया में जाने के बारे में भूल जाना चाहिए और जब तक हम यहाँ हैं तब तक इस किंग्डम को प्रोटेक्ट करने के बारे में सोचना चाहिए उसातो इस बात पर अगरी करता है अब अगले दिन हम देखते हैं कि वो दोनों वहाँ से आगे बढ़ते हैं तब ही रास्ते में उन्हें जाडियां के बीच से कुछ आवाज आती है इनुकामी पूरी तरह से तयार था हमला करने के लिए लेकिन हम देखते हैं कोई और नहीं बल्की बलोरेंस था और बाकी लोग थे अभी उरेकू उसके साथ था वो यहाँ इन दोनों को देखकर खुश था और कहता है कि बलोरेंस ने उसातो की स्मेल को पहचान लिया था वो तुरंती यहाँ दोड़ता दोड़ता आ गया लेकिन यहाँ पर और एकू बहुती ठक गया था क्योंकि बल्लेंस को बहुती तेस भागता है अब पूरी टीम वापस से जोईन हो चुकी थी इस वजह से वो उस जंगल से बाहर जाने के लिए निकल पड़े थे अगले सीर में हम देखते हैं कि उसातो और इनुकामी दोन हुई अभी किंग के सामने आये थे क्योंकि किंग उसातो से माफ़ी माँगना चाते थे वो कह रहे थे कि माफ़ करना कि हमारी वज़े से तुम दोनों वहाँ जंगल में फस गए लेकिन इस पर उसातो कहता है कि ये कोई बड़ी बात नहीं है क्योंकि वो पहले बार थोड़ी ना उस जंगल में फसे गए हैं ये सुनकर किंग शॉक हो जाते हैं और पूशने लगते हैं कि ऐसा कैसे हो सकता है तुम इस जंगल में पहले कैसे फस गए अब उसातो को याद आता है कि ये उसकी ट्रेनिंग का हिस्सा था लेकिन अगर यहाँ पर वो रोस का नाम लेगा तो शायद रोस फस जाएगी लेकिन वो बताते हैं कि उन्होंने एक जरूरी मीटिंग करनी है इस वज़े से वो अभी यहाँ से चले जाएं अभी दोनों जब वहाँ से जाते हैं तो तबी वहाँ पर रोज और कलियस आ जाते हैं क्योंकि मीटिंग इन दोनों से ही होने वाली थी इन्हें कुछ जरूरी सीरियस बात करनी थी उसातों और इनुकामी जब बाहर आ रहे थे तो उसातों कहरा था ना जाने कि वो किस सीरियस बात पर मीटिंग कर रहे हैं कहीं ऐसा तो नहीं कि वो हम दोनों को निकाल रहे हैं मगर इस पर इनुकामी कहती है कि ऐसा नहीं हो सकता। उनके पास पहले ही नैट्स की कमी है और हम इतने भी कमजोर नहीं है कि हमें निकाल दिया जाए। अब जैसे ही वो आगे बढ़ते हैं तब ही वहाँ पर काजुकी और प्रिंसिस सीलिया आ जाते हैं। उसातों उन दोनों से मिलकर बहुत जादा खुश होता है और उन्हें वलकम कर रहा था लेकिन यहाँ पर काजुकी और जादा शौक हो जाता है कि अभी अभी ये इतने खतरनाक जंगल से अपनी जान बचाते हुए आए हैं और फिर भी इतने जादा नॉमल भीव कर रहे हैं जबकि काजुकी की हालत तो बहुत ही ज़्यादा खराब लग रही थी अब जब वो वहां उस पैलिस से भार आते हैं तो यहाँ पर वो साथ में बैट कर बाते कर रहे थे काजुकी उसातों से कह रहा था कि तुम लोगों ने वहां पर सरवाइफ कैसी किया जबकि तुम दो में पॉईजनस फैल गया था अब वैसे वो लोग एक दूसरे को भाई करते हैं क्योंकि सभी को ट्रेनिंग करनी थी लेकिन जब काजुकी जा रहा था था भी प्रिंसस सीलिया उसे रोक लेती है वो काजुकी से कहती है कि इनुकामे और उसातो उसके दोस्त ने वो उने नाम से बुलाता है तो क्या प्रिंसस सीलिया भी उसकी दोस्त बन सकती है इस पर काजुकी को कुछ समझ नहीं आता वो कहता है कि हां क्यों नहीं पर प्रिंसस सीलिया कहने लगती है कि तो फिर काजुक उसे अपने नाम से क्यों नहीं बुलाता सिंपल वो यही कह रहे थी कि काजुकी उसे सीलिया कहकर बुलाए पर काजुकी को इस चीज में कोई प्रॉब्लम नहीं थी वैसे वहां दूसी दरफ किंग अभी मीटिंग कर रहे थे और यह मीटिंग असल में इस बारे में थी आपक को लूट सकें लेकिन इस दोरान उन्होंने कुछ अजीब देगा उन्होंने कुछ इस तरह के मॉंस्टर्स देखे जो कि नॉमली जंगल में नहीं मिलते और साथ इसाथ उन्होंने डीमन्स को देखा और इस चीज से किंग्स और सभी समझ चुके थे कि कुछ बड़ा होने कि कहते हैं कि जरूर डीमन आर्मी अपने जितने भी ट्रॉप्स हैं यानि कि सोल्जस उन्हें एकटा कर रही है क्योंकि शायद वो इस वहर के अंदर अपने सारे ट्रॉप्स को बेजेंगे यह बात उनकी बिल्कुली सही थी तो अब वो सीलियस से कहते हैं कि हमें भी हमारी से ने को तयार रखना होगा इस वजह से वो सीलियस को अभी तेज पूरी तयारी करने के लिए जब सीलियस वहां से चला जाता है तो वो रोज से कहते हैं कि हमारी तुमसे भी एक रिक्वेस्ट है वैसे जायतर तर तो किंग उससे कोई रिक्वेस्ट करते नहीं पर अब की सबसे परसन है वो सबसे तेज दोड़ती है इस वजह से वो चाहते हैं कि रोज जाकर देखे कि डीमन्स आर्मी कहां तक पहुंच चुकी है रोज को इस पर कोई दिक्कत नहीं थी वो तुरंती हां करके वहां से जाने लगती है लेकिन इतने में किंग उसे फिर से रोकते हैं और कहते हैं कि रोज अपनी पुरानी पूजिशन यानि की बटीलिन कमांडर के तौर पर जॉइन कर ले असल में रोज पहले बहुत जादा हाई रैंक पर थी लेकिन एक बड़ी सी वार के चलते है उसके जो सबोडिनेट यानि उसके जो टीम मेंबर्स थे वो सभी मारे सकती लेकिन कि थोड़ा है रहान थे वो कहते हैं कि रोज पुरानी बातों को भूल जाए और फिर से बटीलिन कमांडर बने लेकिन रोज कहती है कि नहीं वह बले कितनी भी कोशिश कर ले लेकिन वह इस चीज़ को नहीं बुला सकती तो उसकी आँको पर जो स्क्यार बना उनकी जान बचा सके और ये काम रोज के साब से पिछले काम से जादा अच्छा है साथ ही वो ये भी कहती है कि अगर किंग पहले ही उसे बोलते तो शायद वो हां कर भी सकती थी लेकिन अब उसे खुद से भी जादा एक बैटर परसन मिल चुका है यहाँ पर वो साथों की बात कर रहे थी वो कहती है कि अगर उसा थो इसी तरह से ट्रेनिंग करता रहा वो रोस से भी जादा यानी उससे भी जादा स्टॉंग बन सकता है और इस किंग कहते हैं कि मुझे तुम पर भरोसा है तुम जो भी फैसला करोगी वो सही होगा इसके बाद अभी यहां से सीन चेंज होता है और हम उसातों को देखते हैं अभी रात हो चुकी थी वो जब अपने घर जाता है तो यहां पर वो टेवल के उपर एक लैटर देखता है और उसमें कुछ इंस्ट्रक्शन भी लिखे हुए थे उस पर एक मैप बना हुआ था और लैटर में लिखा हुआ था कि उसातों को यह जो नीचे रखा हुआ है लैटर यह खोलना नहीं है बलकि यह किसी को देना है और उस जिगा की लोकेशन लिखी हुई थी और ऐसे उसे कल सुभा करना था वैसे भी रोज कहीं पर भी नहीं थी तो वो अपने साथियों से पूचता है कि आके रोज कहां गई जिस पर उसका साथ ही बताता है कि रोज बता कर नहीं गई कि वो कहां गई है वैसे असल में रोज जा चुकी है वहाँ डीमन आर्मी को देखने के लिए वो किसने दूर त तरफ से एक और जंगल स्टार्ट होता है जिस जंगल के दूसरी तरफ वो डीमन्स रहते हैं तो यहां इस खाई को पार करने के लिए डीमन्स अभी बहुत बड़ा ब्रिज बना रहे हैं थे क्योंकि यह पहले हमला करेंगे इस वोजासे इन्हें ब्रिज बनाने की पहले लेता है वो आकर अमीलिया को बताता है कि रोज यहां पर पहुंच चुकी है वैसे वो रोज नहीं बताता है कि कोई सोल्जस यहां पर पहुंचा है जिसने उनके बारे में देख लिया है कि वो ब्रिज बना रहे हैं पर अमीलिया को इस पर कोई दिक्कत नहीं थी वो कहती ह कि देखने दो हमें इस चीज़ से कोई फरक नहीं पड़ता हमारा बिश तयार हो चुका है और जब तक वो सोल्जस या फिर जो जो भी है वो जाका किंग को बताएगा तब तक हमारी पूरी आर्मी इस ब्रिज को पार कर चुकी होगी अब जब वो इस बात को कह रही थी इतने में ही एक बड़ा सा पिड़ उड़ते हुए आता है और सीधा उसे ब्रिज के उपर गिरता है उसे ब्रिज को वहां खाई के अंदर गिरता देख यह देखकर अमीलिया और उसकी साथ ही बहुत ज़्यादा है उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि अब यह भी यह क्या हुआ हु वैसे तो उसका मिशन यह था कि यहाँ पर आकर देखना कि डीमन्स कितनी दूर तक पहुँच चुके हैं लेकिन अब इस ब्रिज को डिस्ट्राइ करने की वज़य से उन लोगों को और ज़्यादा टाइम मिल चुका था क्योंकि अब ब्रिज को बनाने में डीमन्स को और ज चाप चल रहा था इसलिए बाकी लोग यह देखकर शौक थे कि एक रेक्सी स्कॉल्ट का मेंबर इतने शान तरीके से कहीं कैसे जा सकता है क्योंकि हर बार वो पागल पंदी करते हैं वैसे उसातों जब जा रहा था तब यह उस लेड़ी को देखता है जो वहाँ पर फूट सेल करती है उसातों उसके फूट बहुत ही पसंद करता है इस वजह से वह इन्हें खरीदना चाहता था पर वो सोचता है कि वहां से लोटते वक्त इन्हें खरीदेगा क्योंकि उसका काम जाता जरूरी है वह जिगा पर पहुंशता है हम देखते हैं कि असल में एक क्लिनिक जो कि और कोई नहीं बलकि और और उसकी सिस्टर चलाती हैं और तो नाम वैसे हum है। यहां पर उसातों को देखता ही तो farm क speak का मैंबर हैं अब उसातों और वह दोनों ही वहां क्लिनिक की तरफ आते हैं जहां और अभी एक बच्चे को हील करराता अच्छू थोड़ी ताढ से इस चीज़ की प्रैक्टिस है अभी वो हील कर रहा था इस वज़े से उससे बात नहीं कर सकता पर अब जब जैसे ही वो उस बच्चे को हील करता है तो उससा और यूरूरू वहां अंदर आते हैं और उससा तो उससे वो लैटर देता है वो कहता है कि ये लैटर रोस की पाती जितना वो दूसरों को हील करती है और असली कारण तो यह है कि उसे रोज की ट्रेनिंग बिल्कुल पसंद नहीं थी उसे रोज बहुत ड्रावनी लगती है वैसे इस तरफ हम देखते हैं कि और जब उस लैटर को पढ़ रहा था तो उसके इंस्प्रेशन से लग रहा थ पर वो ऐसा दिखाता है जैसे कि बिल्कुल नॉर्मल अब जब यहां उसातो और यूरूरू जब बात कर रहे थे इतने में ही एक आदमी वहां आता है और वो औरगा को बताता है कि मार्किट के अंदर एक आदमी गलती च्छत की उपर से गिर गया और प्रोब्लम की बात य यहां कि वो किसी दो लोगों के उपर गिरा है जिस वज़ासे उन तीनों को ही चोट लगी है तो अब और गा तुरंती वहां जाने लगा था वो उसातों को साथ चलने को कहता है कि उसे नहीं पता कि सिचूशन कितनी बिगड़ सकती है और साथ इस चीज में उसातों भी कि क्या वो इसे हील कर पाएगा क्योंकि उसातों ने आज से पहले इतनी खतरनाक चोट को हील नहीं किया है तब ही और गा उससे कहता है कि उससे घबराने की जरूरत नहीं है हीलिंपावर जब तक अच्छे से काम करती है जब व्यक्ति को खुद पर जादा बरोसा हो जब औ वाइनले उसका पैट ठीक हो जाता है इसने सेक्सफुली उन तीनों लोगों को हील कर दिया था अब इसके बाद वो फिर से क्लिनिक लॉटते हैं जहां और और यूरूरू उसातों से कह रहे थे कि वो फिर से कभी ऐसा सीचुशन में पढ़े तो उसातों उनकी मदद कर सकत है उसातों भी इस पर हां करता है और वहां से चला जाता है उसातों के वहां जाते ही सिचुशन थोड़ी सी सीरिस हो जाती है क्योंकि और यहां अपनी भेहन को बताता है कि उस लेटर में वार के बारे में लिखा था बहुर जल्द होने वाली है और उन्हें उसके लिए लेकिन हम उसातो को देखते हैं जो की अभी बहुत ज्यादा है इस बच्ची के जितनी भी अभी तक बूरी मैमरीज थी वह उसातो के पास आ चुकी थी अब उसातो को कुछ समझ में नहीं आया था इस वजह से पहले वो चोटी बच्ची का पीचा करता है पर फिर भी उसे कुछ नहीं पतर चलता क्योंकि वो चोटी बच्ची पहले ही वहाँ से कहीं भाग चुकी थी वैसे हम देखते हैं कि जब उसातो उसे ढून रहा था तब वो चोटी बच्ची जिस गर में रहती है वहाँ उपर खडिकी से अभी उसातो को ही देख रही थी और मन में सोच रही थी कि काश उसातो सकस्वल हो जाए अभी नहीं पता कि वो किस चीज के बारे में बात कर रही थी इसके बाद अब हम उसातो को देखते हैं यहाँ पर उसातो अभी एक सोल्जर्स के पास आया हुआ था और उसे बात कर रहा था कि क्या उसने किंग्डम में किसी गल को देखा है जिसके सर पर कान थे सिंपल वो यहाँ पर कह रहा था कि क्या उसने किसी फॉक्स गल को देखा है इस पर गार्ड कहता है कि नहीं वो बहुत टाइम से यहां सिटी में आसपास घूम रहे हैं लेकिन उन्होंने अभी तक ऐसी किसी गल को नहीं देखा अब तभी वहां पर रोज आ जाती है वो पूस्त देखिया अगर तुम लोग किस बारे में बात कर रहे हो वो गार्ड तो यहां पर रोज को देखकर डर गया था इस हो जैसे वो तुरंती वहां से भाग जाता है वो साथ हो कहता है कि तुम कहां भाग रहे हो तो वो बात बदलते हुए पूचता है कि इतने टाइम से आकर वो कहां पर गई थी तो इस पर रोज पूल डिटेल में बताती है कि किंग की तरफ से उसे एक मिशन मिला था जिस मिशन के दोरान उसे डीमन्स को देख कर आना था कि वो अभी तक कहां पहुँचे अब उसातो भी इस बारे में थोड़ी डिटेल मांगता है तो रोज बताती है कि वो लोग एक वैली पार करने के लिए यहां जंगल की तरफ एंटर करने वाले हैं लेकिन रोज ने वहां ब्रिज डिस्ट्टॉई कर दिया जिस वो जैसे उन्हें अब बहुत टाइम लगने वाला है उसातो इस पर खुश था अब वो दुनों ही वापस घर की तरफ लोटने लगते हैं जहां उसातो अब रोस को वो फॉक्स गल की बात बताता है अब लखी ली यहां रोस उसके बारे में जानती थी वो कहती है कि हां मुझे पता है वो दो साल पहले इसे किंग्डम में आई थी वो यहां कहीं नहीं है और जब वो यहां पर आई थी तब वो 12 साल की थी उसका सफर बहुत मुश्किल भरा रहा क्योंकि रास्ते में वेस्क लैंड के दोरान उसके उपर कई सारे लुटेरों ने और कुछ किड्नैप करने वाले लोगों ने हमला किया था लेकिन वो उन सभी से बची और उसने यहां तक का रास्ता तै किया अब उसातों यह तो समझ गया था रास्ते में लुटेरे मिल सकते हैं जो की समान लूटते हैं लेकिन कोई किड्नैपर उसे किड्नैप क्यो करना पड़े चाहेगा रोज कहती है तो तुम इस वर्ल्ड से नहीं हो इस वज़ा से तुम नहीं जानते वो यहां उसातों को बताती है जो डैमी यूमन्स होते हैं उनके पास एक स्पेशल अबिलिटी होती है अभी फिक्स नहीं है उनके पास कौन सी पावर्स है सब के पास अलग अलग तरह की पावर्स होती है इस वो जासे कुछ लोग उन्हें किड्नैप करना पसंद करते हैं जिससे कि उनकी पावर को कैप्चर कर सकें या फिर उन्हें महंगे दावों पर सेल कर सकें उसा तो सारी बात समझ गया था वैसे उसा तो फोसता है कि क्या किसी डैमी यूमन के पास ऐसी पावर्स भी हो सकती है जिससे वो सामने वाले को अपनी कोई मेमरी जिया फिर कोई डरावनी इमेजिस दिखा सके रोज पहले तो थोड़ा सोचती है और फिर कहती है कि हाँ एक ऐसी अबिलिटी है जिसमें कोई पुरानी यादे तो नहीं बलकि फ्यूचर में जो होने वाला है वो दिखा सकता है और साथी दूसरे को दिखा सकता है पर ऐसी अबिलिटी बहुत ही रेर होती है कि तुम घर जाओ, मुझे अभी कैसल में भी जाना है, क्यूंकि मुझे किंग को रिपोर्ट देनी है, अपने समिशन के बारे में, वो अभी वहां से लोटी थी, इस वोजा से वो अभी किंग से नहीं मिली है, वहाँ पर जाकर वो किंग को सारी बात बताती है, किंग बहुत बुलाते हैं, अब काजुकी और इनुकामी जब वहां पर आ रहे थे, तो वो आपस में बात कर रहे थे, कि आखिर किंग ने उन्हें इतनी जादा अरजेंट क्यूं बुलाया, लेकिन ये बात उन्हें किंग के पास जाकर ही पता चलेगी, वो आगे बढ़ रहे थे, तब ह प्रिंसेस सीलिया के साथ होती है, इनुकामी तो उससे बिलकुल नॉर्मली बात कर रही थी, लेकिन काजुकी के लिए उसे अभी बात कर पाना थोड़ा सा वीर्ड हो रहा था, क्योंकि पिछली बार के इंसिडेंट के बाद उसे थोड़ा अजीब सा लग रहा था, वो प् के चलते उसातों को नीद नहीं आ रही थी, वो सोच रहा था कि आखिर वो छोटी बच्ची उससे क्या कहना चाहती थी, वो ये तो समझ गया था कि उसने जो भी कुछ इमेज देखी वो फ्यूचर की थी, पर आखिर उसका मतलब क्या था, अब यहीं सब वो सोच रहा था, तब ही अचानक से उसे खड़की की तरफ से कुछ लाइट आते हुई देखती है, वो तुरंती खड़की के पास जाकर देखता है, तो नीचे काजुकी खड़ा हुआ था, वो तुरंती नीचे जाता है, और अब वो दोनों बैठकर बात कर रहे थे, काजुकी इसबसे पहल कर उन दोनों को बलाया था, उन दोनों का मतलब इनुकामी और काजुको को बलाया था, किंग उन्हें बताया कि बहुत ही जल्दी डीमन वार होने वाली है, और सभी को पता है कि काजुकी और इनुकामी दोनों ही वहाँ पार्टिसपेट करने वाले हैं, वो कहते हैं कि जब वहां कासल के अंदर से भाग कर यहां पर आ गया था वो साथों से कहता है कि अभी कुछ टाइम पहले मैं ट्रेनिंग के लिए जंगल में गया जहां मैं इस पूरे किंडम के सबसे बेस्ट गार्ड सीरियस के साथ था लेकिन फिर भी जब हमारे सामने मॉंस्टर आये और जब उन से मुझे लड़ना था तो मेरे पैर काप रहे थे जब मैंने पहले मॉंस्टर को मारा तो मैं चीज समझ चुका था कि ये किसी गेम की तरह नहीं है ये सब कुछ सीरियस होने वाला है और साथी साथ इस बार तो हमारी लड़ाई उन डीमन्स के साथ है वो तो हर कोशिश करेंगे जिससे कि वो हमें खतम कर सकें वो कहते हैं कि मुझे समझ में नहीं आ रहा कि मैं क्या करूं यहां पर उसाथ उसकी बात बड़ी ध्यान से सुन रहा था और उसके चैरे पर एक स्माइल थी वो कहता है कि बिलकुल सेम तरीके से मैं सूछता था जब मैं रियल वर्ल्ड में था मुझे लगता था कि तुम क्लास के सबसे हैंडसम और सबसे समझदार लड़के हो इसका मतलब हर चीज का आंसर तुमारे पास होगा लेकिन मैं शौक हूँ कि तुमें सच में कुछ चीज़े नहीं पता और तुम वो मुझसे पूछने के लिए आए हो मैं तुमें बता दूँ कि मैं बहुत ही ज़्यादा डरा हुआ था जब मुझे पता चला कि मुझे इस वॉर में फ्रंट लाइन में रहना है लेकिन अब मैं अतना ज़्यादा एकसाइटीड हूँ ऐसा नहीं है कि मैं अभी डर नहीं रहा लेकिन मैं जानता हूँ कि अगर मैं वहाँ पर नहीं गया तो कई लोग की जान चली जाएगी मेरे वहाँ होने से ये पक्का नहीं है कि लोग की जान बचने वाली है लेकिन मैं जितनी कोशिश कर सकता हूँ उतनी कोशिश करूँगा अब उसके सारी बाते सुनकर काजू की सच में बहुत ही जादा मोटिवेट हो चुका था वो समझ गया था कि अगर उसने हाँ करी तो उसकी जान भी जा सकती है वार के दोरान लेकिन अब उसे इस चीज का डर नहीं था वो तरंती कहता है कि मैं भी तुमारी तरह अब वहाँ जाने के लिए एकसाइटेड हूँ वो दोनों आपस में प्रॉमिस करते हैं कि वो इस किंडम को बचा कर रहेंगे और इसके बाद काजू की वहाँ से चला जाता है अभी उसातों को फील हो रहा था कि सच में उसने बहुती सादा वीर्ड बाते कर दी इतना वो पहले कभी नहीं बोला है लेकिन तब ही हम वहाँ पर इनुकामी को देखते हैं वो असल में काजू की का पीचा करते हुए यहाँ पर आ गई थी क्योंकि उसे काजू की की चिंता हो रही थी पहले तो वो उसातों का मजाक उड़ाते हुए उसकी स्पीच रिपीट करने लगती है जो कि उसातों को बिल्कुल वीर्ड नहीं लग रही थी बलकि वो ऐसा दिखा रहा था कि उसे इससे कोई फरक नहीं पड़ता वो कहता है कि हम कल मिलेंगे वैसे इनुकामी कहती है कि मैं यहाँ पर काजू की का पीचा करते हुए आई थी उसे उसकी चिंता थी लेकिन अब उसातों ने सारे सिचुशन संभाल ली है इसलिए कोई बात नहीं वैसे उसातों वैसे सोच रहाएक कि काजू की वहाँ ना जाएक कि यहाँ ने भुला लिया था यहाँ पर ईनुकामी और काजू की उनके आसपास खड़े वे थे किंग सभी को बटाते कि डीमेंस वار कि तैयारी कर चुके है वह जल्द हे यहां पर पहुँचेंगे और बहुत ही जल्द उनकी उनसे लड़ाइ होने वाली है यह लड़ाइ पिछली बार जिदनी आसान नहीं होगी क्योंकि इस बार डीमन्स ने याने की डीमन्स सोलिज़स को बुला लिया है साथी साथ حملہ करने के लिए उनसे लड़ना इस बार और ज़ादा मुश्किल होगा लेकिन किंग कहते हैं कि हम भी बिना तयारी के वहाँ नहीं जा रहे हैं वो कजोकी और इनुकामी के बारे में बताते हैं कि हमारे साथ दू वारियर्स हैं वो यहाँ पर रेक्सिस कोड को भी बुलाते हैं वो कहते हैं कि रेक्सिस कोड भी पहले से जादा स्टॉंग हो चुकी है इसलिए अब हम उतना डरने की ज़रोत नहीं अब सबी तयार थे अगले दिन उन्हें यहां से निकलना था हम अगले सीर में काजुकी को देखते हैं जो की पूरी तरह से तयार लग रहा था लेकिन अभी सबसे पहले वो प्रिंसस सीलिया से मिलने के लिए जाता है वहाँ पर जाकर पहले तो वो उसी मेर्ट से कहता है कि जिसके बाद वो प्रिंसेसीलिया की मिट वहां अंदर जाकर प्रिंसेसीलिया से कहती है कि आप से मिलने काजुकी आया है अब प्रिंसेसीलिया वहां गेट के पास आती है काजुकी कहता है कि माफ करना मैंने तुम्हें डिस्टप किया لیکن پرنसیسیلیا خوش थी कि वो वर में जाने से पहले उस से मिलने के लिए आया काजोकी यहाँ पर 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 पहली बार नाम लेता है कि वो आज नहीं कल वर में जाने वाला है लकिन अब जब काजोकी ने उसका लिया था तो वो यहाँ पर बहुत ही ज़दा शर्मा गई थी और वो बलश करती है इसके बाद काजुकी वहाँ से चला जाता है काजुकी ने यहाँ पर अपना लव कंफेस नहीं किया था क्योंकि वो जानता है कि वो जिस वार में जाने वाला है वहां पर जरूरी नहीं कि वो जिन्दा बचकर भी आएगा अब यहां से सीन्चेंज होता है हम देखते हैं कि उसातो अभी ब्लोरेंस के साथ खेल रहा था तब ही वहां पर यूरूरू आती है आपको याद नहीं हो तो यह वही लड़की है जो कि और गाह की बहन है और यह दुनों ही हीलर हैं और यह भी अभी वहां वार में जाने के तैयारी कर रहे थे यूरूरू यहां पर अभी ब्लोरेंस को देखती है उसे ब्लोरंस बहुत ही ज़यादा क्यूट लगता है वे उसके साथ खेलना चाहती थी और यूरूरू जब हात आगे बढ़ाती है तो ब्लोरंस उसके हात को कार देता है तब यूरूरू के कंदे पर रैबिट आ जुका था जो की रोस का है मगर यूरूables जब उसे टच करने जाती है तो वह वहाँ से हट चाता है तब ही उसातों नोटिस करता है कि सामने औरगा भी वहाँ आ रहा है लेकिन उसके हाथ में समानाता जोकी वह उठाने ही पा रहा था इस वज़ासे उसातों वहाँ जाकर उसकी मदद करता है अभी लोग वार के बारे में बात कर रहे थे यूरूरू शायद पहली बार उस वार में जाने वाली है इस वज़ा से वो इसके लिए थोड़ी नर्वस थी तब ही वहाँ पर वो गैंस्टर लुक वाला आदमी आता है मतलब उसातो का साथी और वो कहता है कि रोज उसातो को उसके कमरे में बुला रही है क्योंकि वार में जाने से पहले वो उससे कुछ जरूरी बात करना चाहती है उसातो वहाँ पर जाता है वैसे पहले कभी वो रोज के कमरे में नहीं गया इस वज़ा से वो थोड़ा शौक था अब वहाँ पर जाने के बाद रोज उसे एक बॉक्स देती है जिसमें उसके लिए एक नई उनिफॉर्म थी वो उसाथों पर अच्छी लग रही थी रोज यहाँ पर बताती है कि वो शुरुआत में फरंट लाइन पर नहीं रहेगा बलकि तुमें जो मिल रहे हैं पहले तुम उन्हें हील करोगे साथी साथ में अगर तुम चाहो तो तुम अगर डीमन्स को भी रोख सकते हो वैसे यहाँ पर वो साथों को एक बात क्लियर कर देती है कि वो कुछ भी हो जाए उसाथों को वहाँ पर अपनी जान नहीं गमानी है उसाथों कहते है कि मैं ऐसा कुछ भी नहीं करने वाला तो इस पर रोज कहती है कि वो ऐसा कई सारे लोगों को जानती है जिनोंने उसे सेम बात कही थी लेकिन बाद में उन्होंने खुद को सैक्रिपाइस कर दिया वो ये भी कहती है कि अगर तुमने सैक्रिपाइस करने का ख्याल अपने मन मिलाया तो वो डीमन्स तुम्हें मारे इसके पहले मैं तुम्हें मार दूंगी वो साथो कहते है कि वो चिंता नहीं करे उसा तो ऐसा कुछ नहीं करने वाला वो दूसरों को भी बचाएगा और खुद भी वहां से जिंदा बचकर लोट के आएगा इसके बाद उसा तो वहां भारा गया था वो खुद से क्या रहा था कि उसकी में प्रायोटी रहेगी कि वो काजुकी और इनुकामे को कुछ ना होने दे और इसी के साथ ये पार्ट यहीं पर एंड होता है